हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में देखेंगे हम लोग महा भारतीय महालेखाकार नियंत्रक एवं परीक्षक यानी CAG के बारे में। CAG के बारे में वो सब कुछ जानेंगे जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है और हर एग्ज़ाम के लगभग सारे क्वेश्चन आपके इस वीडियो को देखने के बाद कवर हो जाएंगे। आप मुझे इंस्टा, Facebook और व्हाट्सएप पे फॉलो कर सकते हो और इसे वेबसाइट पे जाके आप पढ़ भी सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, Comptroller and Auditor General of India, जिसे CAG कहा जाता है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 148 में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के पद की व्यवस्था की गई है। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है और भीमराव अंबेडकर ने खास करके इस पद को लेके कहा था कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक भारतीय संविधान के तहत सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी होगा। भीमराव अंबेडकर ने यह कहा था। और CAG का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, CAG की जो जिम्मेवारी और CAG जो काम करते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी CAG लोक वित्त का संरक्षक होने के साथ साथ देश की संपूर्ण वित्तीय व्यवस्था का नियंत्रक भी होता है और इसका नियंत्रण राज्य और केंद्र दोनों स्तरों पे होता है। राज्य और केंद्र दोनों स्तरों पे होता है, तो ये इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं इसकी नियुक्ति और कार्यकाल। सबसे पहले इसकी नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। राष्ट्रपति के द्वारा इसकी नियुक्ति होती है और यह नियुक्ति होती है छह वर्ष से पैंसठ वर्ष की आयु तक के लिए, जो भी पहले हो जाए। अगर पैंसठ वर्ष पहले होगा तो फिर वो इस्तीफा देंगे, मतलब उनकी सेवानिवृत्त होंगे, और ये छह वर्ष पूरा होगा अगर पहले तो फिर सेवानिवृत्त होंगे। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है, लेकिन इसका आधार क्या होगा? आधार वही होगा जिस आधार पे उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाते हैं, अर्थात असमर्थता या कदाचार के आधार पे हम इसे हटा सकते हैं। संसद में के दोनों प्रत्येक अलग अलग सदनों में विशेष बहुमत से प्रस्ताव पारित होगा, उसके बाद जाके ये हटाए जाएंगे। महालेखा परीक्षक राष्ट्रपति को संबोधित करते हुए पद से त्याग पत्र भी दे सकते हैं। संविधान में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की कुछ स्वतंत्रताएं सुनिश्चित की गई है। अब वो क्या है? पहला, इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, लेकिन उनका पद राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत नहीं है। जिस तरह से महाधिवक्ता, महान्यायवादी, इनका पद राष्ट्रपति इनकी नियुक्ति करता है और राष्ट्रपति जब चाहे तो हटा सकता है, लेकिन इस केस में ऐसा नहीं है। नियुक्ति तो राष्ट्रपति करते हैं पर हटेंगे उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की तरह।
अन्य वेतन अन्य इनका वेतन एवं अन्य सेवा शर्तें संसद द्वारा निर्धारित की जाती है, निर्धारित संसद के द्वारा की जाती है, लेकिन जब इनको ज्वाइनिंग दी जाती है उसके बाद उसमें अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता, यानी उसका इनका वेतन नहीं कम किया जा सकता, भत्ता नहीं कम किया जा सकता। तो ये सुरक्षा है। और इनका वेतन और भत्ता उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के समान होता है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के समान इनका वेतन और भत्ता होता है और इसमें अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता। पद छोड़ने के बाद अन्य पद, चाहे वो भारत सरकार के हो या राज्य सरकार के हो, ये ग्रहण नहीं कर सकते। ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट। निर्वाचन आयोग कर सकते हैं, लेकिन CAG यानी भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जब पद से सेवानिवृत्त होंगे तब वह कोई और पद ग्रहण नहीं कर सकते। इनके, इनका जो कार्यालय होता है उसका प्रशासनिक और उसके अंदर सेवा करने वाले व्यक्तियों के वेतन भत्ते सभी भारत की संचित निधि पे भारित होते हैं। और संचित निधि पे भारित होने का मतलब है कि इसके लिए कोई भी डिस्कशन नहीं होगा संसद में, कोई वोटिंग नहीं होगी संसद में। कोई भी मंत्री संसद के दोनों सदनों में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता। प्रतिनिधित्व नहीं करने का मतलब क्या है? मतलब यह है कि कोई भी मंत्री यह उनके कामों की जिम्मेवारी नहीं ले सकता, उनके काम की जिम्मेवारी कोई मंत्री किसी भी सदन में नहीं ले सकता है। अब देखते हैं कार्य और शक्तियां। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक भारत की संचित निधि, भारत की लोक लेखा निधि सहित प्रत्येक राज्य की संचित निधि, आकस्मिकता निधि, लोक लेखा निधि आदि व्यय व्ययों की लेखा परीक्षा करता है। देखो, कोई भी व्यय संचित निधि से हो, लोक लेखा निधि से हो, भारत सरकार के सेंस में, राज्य के सेंस में संचित निधि से हो, आकस्मिक निधि से हो, लोक लेखा निधि, किसी भी निधि से हो, उसमें उसका जो व्यय है वो वो सही तरीके से किया गया है कि नहीं, या उसके लिए जो ऑथराइज्ड पर्सन है उन्होंने सही तरीके से व्यय किया है कि नहीं, इसका निर्णय, इसकी जांच की शक्तियां नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के पास होती है। इसके अलावा केंद्र शासित प्रदेश, वो केंद्र शासित प्रदेश जहां विधानसभा है, जैसे दिल्ली और पौंडीचेरी दो जगह विधानसभा है, तो इसके सभी लेखों का परीक्षा करेगा कौन? तो हमारे CAG, ठीक है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक इसके सभी लेखों की परीक्षा करेगा। और ये एक ऐसा तरीका है जिसके कारण संसद अपव्यय नहीं करती, ठीक है, फिजूल खर्ची करने से बचती है, क्योंकि जब इनकी टीका टिप्पणी उस पर होगी तो इसका असर होता है, संसद में हंगामा होता है, लोग जानते हैं। और नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक जो भी रिपोर्ट देते हैं उसका एक वैल्यू होता है, वैसे ही नहीं होता। केंद्र सरकार और राज्य सरकारों की विभागों द्वारा की गई सभी ट्रेडिंग, विनिर्माण, लाभ हानि, बैलेंस शीट, इन सब का लेखा परीक्षा ये करते हैं।
केंद्र और राज्य सरकार के सभी लेन देन, अग्रिम बचत, लेखा आदि का लेखा परीक्षा ये करते हैं। राष्ट्रपति और राज्यपाल के निवेदन पर किसी अन्य प्राधिकरण का भी लेखा परीक्षा ये कर सकते हैं, जैसे स्थानीय शासन। इसका लेखा परीक्षा अक्सर ये नहीं करते, लेकिन अगर राज्यपाल ऐसा कहे तो वो कर सकते हैं। राष्ट्रपति को यह सलाह देते हैं कि केंद्र और राज्य की लेखाओं को किस प्रारूप में रखा जाए, मतलब लेखाओं को किस तरह से स्टोर किया जाए, संग्रहित किया जाए या लिखा जाए, इसका तरीका भी, इस, इसके तरीके का भी जो सलाह है वह राष्ट्रपति को देते हैं भारतीय नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। वह केंद्र सरकार से संबंधित लेख को राष्ट्रपति, राज्य सरकार से संबंधित लेखों को राज्यपाल को सौंपते हैं, जिसे क्रमशः संसद और विधानमंडल पटल पे रखा जाता है। इट मीन्स जब लोक लेखा समिति, सॉरी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अपना रिपोर्ट किसे देते हैं, अगर यह रिपोर्ट केंद्र से संबंधित है तो वह रिपोर्ट राष्ट्रपति को जाएगा, अगर यह रिपोर्ट राज्य से संबंधित है तो यह रिपोर्ट जाएगा राज्यपाल को, और ये रखवाएंगे संसद में। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक राज्यों के लेखाओं का संकलन अनुरक्षण करता है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है बहुत ही, यहां ध्यान देना है, सारे लाइन इंपॉर्टेंट है पर यहां ध्यान आप दें कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक राज्यों के लेखाओं का संकलन करता है और अनुरक्षण करता है। ठीक है, यहां और उन्नीस, जबकि 1976 में केंद्र सरकार ने लेखाओं के संकलन और अनुरक्षण से के कार्यों से इसे मुक्त कर दिया। यहां समझने की बात यह है कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक 1976 से पहले लेखा अकाउंट लिखने का भी काम करते थे और जांचने का भी काम करते थे। तो क्या हुआ, इससे वर्कलोड बहुत ज्यादा बढ़ गया और ये जो परीक्षण का काम है, अकाउंट ऑडिटिंग का काम है, वो ऑडिटिंग का काम इनका प्रभावित होने लगा। मतलब अकाउंटिंग और ऑडिटिंग दोनों यही करते थे। 1976 के बाद केंद्र सरकार ने अकाउंटिंग का काम बंद कर दिया, यानी लेखा लिखवाने का काम इनसे बंद कर दिया, ये सिर्फ अब ऑडिट करते हैं। लेकिन राज्य सरकार के स्तर पे अभी भी लेखा अकाउंटिंग का काम यही करते हैं और ऑडिटिंग तो ये करते ही करते हैं। समझ रहे हो बात? लेखाओं का संकलन भी यही करते हैं और परीक्षण तो करते ही करते हैं, लेकिन केंद्र सरकार में 1976 के बाद लेखाओं का संकलन बंद करवा दिया गया है। अब ये सिर्फ लेखाओं का परीक्षण करते हैं। ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक संसद की लोक लेखा समिति के गाइड, मित्र और मार्गदर्शक मार्गदर्शक कहे जाते हैं, क्योंकि जब ये रिपोर्ट देते हैं तो रिपोर्ट की सबसे पहले जांच कोई करता है और उस पर जो रिपोर्ट डालता है, जो संसद में जाता है, तो वो ले, लोक लेखा समिति ही है। इसीलिए इसका गाइड, मित्र और मार्गदर्शक कहा जाता है। वह किसी कार्य ये गलत लाइन लिखा गया है। CAG राष्ट्रपति को तीन लेखा परीक्षा प्रतिवेदन प्रस्तुत करते हैं। तीन तरह का लेखा परीक्षा CAG करते हैं और राष्ट्रपति को देते हैं। विनियोग लेखाओं की लेखा परीक्षा रिपोर्ट, वित्त लेखाओं की लेखा परीक्षा रिपोर्ट और सरकारी उपक्रमों पर लेखा परीक्षा रिपोर्ट। यह तीन तरह की लेखा परीक्षा की जो रिपोर्ट है वो राष्ट्रपति को ये सौंपते हैं। राष्ट्रपति इन रिपोर्ट को संसद के दोनों सदनों के सभा पटल पे रखते हैं। इसके उपरांत लोक लेखा समिति इसकी जांच करती है और निष्कर्षों से संसद को अवगत कराती है। तो हम लोग जहां तक जानते हैं कि लोक नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक CAG, CAG की रिपोर्ट को जांच कौन करता है? तो लोक लेखा समिति। लेकिन सबसे पहले यह राष्ट्रपति को जाता है, राष्ट्रपति इसे संसद में रखवाते हैं, संसद इसे लोक सेवा समिति को दे, लोक सॉरी लोक लेखा समिति को देती है, वो इसकी जांच करती है और फिर जो रिपोर्ट आता है वो संसद में रखा जाता है। समझ रहे हो, ये प्रोसेस होता है। तो सबसे पहले रिपोर्ट दी जाती है राष्ट्रपति को, राज्य के मामले में राज्यपाल को। महालेखा परीक्षक संसद का एजेंट होता है, उसी के माध्यम से खर्चों का लेखा परीक्षण करता है। इस तरह से केवल संसद के प्रति जिम्मेवार है। राष्ट्रपति इनकी नियुक्ति करते हैं पर राष्ट्रपति के प्रति नहीं, संसद के प्रति नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जिम्मेवार होते हैं। इनके और भी जो महत्वपूर्ण कार्य हैं वो क्या है? CAG को यह निर्धारण करना होता है कि विधिक रूप से जिस प्रयोजन हेतु धन दिया गया है उसी प्रयोजन हेतु धन लगाया गया है कि नहीं। मान लो किसी पुल के लिए धन का आवंटन किया गया है तो पुल की जगह कहीं मॉल तो नहीं बन गया, ये CAG देखेगा। दूसरा, जिस अथॉरिटी के थ्रू वो पैसा पास होना चाहिए या वो पैसा खर्च होना चाहिए, क्या उसी ने खर्च किया है कि नहीं, ये भी ध्यान रखता है। दो चीजों का ध्यान रखता है। पहला पहला ध्यान रखता है कि विधिक रूप से जिस प्रयोजन के लिए पैसे अलॉट किए गए हैं उसी पे खर्च हो रहा है कि नहीं। दूसरा, जिस प्रयोजन के लिए धन, जिस अथॉरिटी के थ्रू धन निकलना चाहिए उसके थ्रू निकला है कि नहीं, ये दो चीज को देखता है। इसके अलावा CAG विधिक और विनियामक लेखा परीक्षा के अतिरिक्त, ये तो हुआ इसका विधिक और विनियामक लेखा परीक्षा, इसके अलावा औचित्य का लेखा परीक्षा भी करता है। औचित्य मतलब होता है कि मान लो कहीं पुल बनना है तो सही में पुल बनने का कोई औचित्य है कि बस वैसे ही फंड डाल दिया और पुल बना दिया, वहां पुल नहीं बनना चाहिए था, बनना पुल बनाने की कोई आवश्यकता नहीं थी, हो सकता है बगल से एक अच्छी सड़क गुजर रही हो तो पुल बनाने की आवश्यकता नहीं थी, लेकिन पुल बना दिया, तो उसका औचित्य नहीं था। तो इस औचित्य पे भी यह टीका टिप्पणी करता है। लेकिन यह औचित्य का जो लेखा परीक्षा है यह कंपलसरी नहीं है, यह CAG के द्वारा अब विवेकाधिकार शक्ति है इसकी, CAG अपने इच्छा अनुसार कर सकता है। लेकिन ये विधिक और विनियामक लेखा परीक्षा को करना CAG के लिए जिम्मेवारी है, संवैधानिक रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
CAG औचित्य लेखा परीक्षा CAG के विवेकानुसार होता है। इसके अंतर्गत सरकारी व्यय की तर्कसंगत निष्ठा और मितव्ययिता की जांच करता है, ठीक है, कि होना चाहिए कि नहीं, और वह सही जगह तर्कसंगत रूप से खर्च हुआ है कि नहीं यह भी देखेगा। विधि और विनियामक लेखा परीक्षा CAG पर बाध्यकारी है, बाध्यकारी है। अब देखते हैं गुप्त सेवा, सैन्य सेवा व्यय। देखो कुछ ऐसे खर्च होते हैं भारत सरकार के जो गुप्त होते हैं। बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो गुप्त होती हैं, जैसे जैसे विदेशों में आपको पता है कि मैं इंडिया में बहुत सारे स्पाई घूमते हैं और देशों के, उसी तरह से भारतीय भी तो जासूस वहाँ घूमते होंगे, तो उन पे जो खर्च होता है उसको, उसको बताया नहीं जाता, उसका कोई डाटा नहीं होता। तो इस तरह के, इस तरह का एक बड़ा अमाउंट होता है जो गुप्त सेवा व्यय या सैन्य व्यय के रूप में होता है, और लेखा परीक्षा की, लेखा परीक्षक यानी CAG की भूमिका वहां सीमित होती है या सीमाएं निर्धारित करता है। वह इस संबंध में व्यय का ब्यौरा नहीं मांग सकता, वो नहीं कह सकता कि अगर आपको एक लाख रुपया दिया गया है तो आपने कहाँ कहाँ, किस किस जासूस को दिया या कहाँ खर्च किया, किस देश में खर्च किया, किस चीज के लिए खर्च किया, इस तरह का ब्यौरा ये नहीं मांग सकता है। बल्कि एक काम वो कर सकता है, वो ये कह सकता है कि सक्षम पदाधिकारी जिसके थ्रू वह अमाउंट पास हुआ है वह यह प्रमाण पत्र दे, वह इस बात को स्वीकार करे कि नियम के अंतर्गत ही जो व्यय था, जो अमाउंट था उसका व्यय किया गया है, जो भी खर्च थे वो नियम के अकॉर्डिंग किए गए, यह एक प्रमाण पत्र वो ले सकता है, ब्यौरा नहीं मांग सकता। भारत की CAG और ब्रिटेन की CAG में बहुत बड़ा, एक बहुत बड़ा अंतर है। भारत की CAG का भारत की संचित निधि से धन निकासी पे कोई नियंत्रण नहीं है, मतलब यहाँ और धन खर्च होने के बाद उसकी लेखा परीक्षा करता है, ठीक है, यहाँ ध्यान दें। जबकि ब्रिटेन का जो CAG है इसकी अनुमति के बिना संचित निधि से धन ही नहीं निकलेगा। CAG का क्या काम है इंडिया में कि जब धन अलॉट हो गया और वो खर्च हो गया उसके बाद वो उसकी लेखा परीक्षा करेगी, जो भी करेगी, तो धन तो ऑलरेडी खर्च हो चुका है, उस पर वो टीका टिप्पणी करेगी, इतना ही हो सकता है। लेकिन ब्रिटेन में, ब्रिटेन में क्या है, अगर CAG नहीं चाहेगी तो आप वहां के जो भी संचित निधि कह ले या जो भी वहां की निधि है वहां से धन नहीं निकाल सकते, सरकार वहां से धन नहीं निकाल सकती, इसके लिए CAG की स्वीकृति आवश्यक है। तो ये बहुत बड़ा अंतर है। CAG तथा CAG तथा निगमों की लेखा परीक्षा, ये जो सार्वजनिक निगम होते हैं उसके मामले में भी CAG के पास कुछ अधिकार सीमित हैं। तीन तरह की कोटियां हैं जिसके तहत वह लेखा परीक्षा करता है सार्वजनिक क्षेत्र की। पहला, कुछ निगम जिसकी लेखा परीक्षा पूर्णतः CAG के द्वारा की जाती है, टोटली CAG करता है उसका अकाउंटिंग।
अकाउंटिंग नहीं, ऑडिटिंग, ऑडिटिंग CAG करता है, जैसे दामोदर घाटी निगम, ओएनजीसी तेल, तो इन सब का ऑडिटिंग ये CAG करता है पूरी तरह से। कुछ ऐसे निगम हैं जिसकी लेखा परीक्षा निजी पेशेवर परीक्षकों के द्वारा कराया जाता है, मतलब वहां हायर किया जाता है प्राइवेट परीक्षक, वो करते हैं परीक्षा, और जरूरत पड़ता है तो CAG यानी CAG उसका एक बार निरीक्षण कर लेती है, उसको एक बार देख लेती है सही है नहीं है। और इस तरह के पेशेवर परीक्षक CAG की ही सलाह पर केंद्र सरकार के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। ठीक है, CAG की सलाह पर नियुक्त किए जाते हैं, जैसे औद्योगिक वित्त निगम, केंद्रीय भंडार निगम आदि। कुछ ऐसे निगम हैं जो पूरी तरह से CAG से फ्री हैं, यानी पूरी तरह से उनका परीक्षण निजी परीक्षक ही करते हैं और डायरेक्ट रिपोर्ट राष्ट्रपति को देते हैं। CAG के थ्रू ये रिपोर्ट नहीं जाता, ऊपर के दोनों में CAG के थ्रू रिपोर्ट जाता है, लेकिन यहाँ बिना CAG के रिपोर्ट जाता है और इसमें इसकी कोई भूमिका नहीं होती। यह वार्षिक प्रतिवेदन सीधे संसद में प्रस्तुत होता है, जैसे भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय खाद्य निगम, जीवन बीमा निगम, भारतीय स्टेट बैंक, तो इन सब का सीधे सीधे जाता है वार्षिक प्रतिवेदन। इस प्रकार सरकारी कंपनियों की लेखा परीक्षा में CAG की भूमिका सीमित है। 1968 में क्या हुआ, CAG कार्यालय में लेखा परीक्षा बोर्ड एक अलग से ऑडिट बोर्ड ही बनाया गया। यहाँ पे अलग-अलग क्षेत्र के, मान लो कोई टेक्निकल कंपनी है या टेक्निकल सार्वजनिक संस्थान है, तो वहां पे कोई टेक्निकल विशेषज्ञ होनी चाहिए। तो इस तरह के लेखा बोर्ड में इस तरह के विशेषज्ञों को, बाहरी विशेषज्ञों को शामिल किया गया। और यह बना किसके आधार पर, संस्तुति पे था, अनुशंसा पे, वह था भारतीय प्रशासनिक सुधार आयोग। भारतीय प्रशासनिक सुधार आयोग के अनुशंसा पर लेखा परीक्षा बोर्ड बना CAG के कार्यालय में। इसमें एक अध्यक्ष और दो सदस्य होते हैं। ठीक है, एक अध्यक्ष होते हैं और दो सदस्य होते हैं, और यह CAG के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं, CAG के द्वारा ही नियुक्त किए जाते हैं। तो ये हो गया CAG से रिलेटेड जितने फैक्ट हैं, कॉन्सेप्ट हैं ये। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो पूछे गए हैं एग्जामिनेशन में, उसको हम लोग कर लेते हैं। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का पद का सृजन किसके द्वारा किया गया? तो संवैधानिक पद है, संविधान के द्वारा किया गया। भारत में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के लेखा संबंधी प्रतिवेदन, प्रतिवेदनों को सर्वप्रथम किसको, मतलब CAG जो है अपना लेखा संबंधी जो प्रतिवेदन है सबसे पहले किसको प्रस्तुत करते हैं? तो राष्ट्रपति को करते हैं। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा होती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा होती है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के पद पर नियुक्ति का कार्यकाल कितना है? तो छह वर्ष या पैंसठ वर्ष, जो भी पहले हो जाए। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की टीका टिप्पणी पर उचित कार्यवाही करने की अंतिम जिम्मेवारी किसकी है? तो वो संसद की है।
संसद की लोक लेखा समिति, लोक लेखा समिति की बैठक में कौन भाग ले सकता है? तो भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। लोक निधि का अभिभावक किसे कहते हैं? तो उसे CAG को कहते हैं, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कार्य करते हैं, ये गलत लिखा हुआ है, लोकगीत नहीं है, लोक निधि, लोक निधि के संरक्षक के रूप में CAG काम करते हैं। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसका मित्र और मार्गदर्शक होता है? तो ये होता है लोक सेवा समिति का, लोक लेखा समिति का। अधिनियम 1971 के द्वारा किस वर्ष लेखांकन और लेखा परीक्षण का के कार्य को पृथक कर दिया गया और CAG को लेखों की तैयारी के उत्तरदायित्व से मुक्त कर दिया गया? तो 1976 में। अब CAG अकाउंटिंग नहीं करता, लेकिन यह सेंट्रल लेवल पे है, राज्य के लेवल पे आज भी अकाउंटिंग कर रहा है। तो ये थे क्वेश्चंस और CAG से रिलेटेड जितने फैक्ट्स हैं वो। तो उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो पढ़ने के बाद, इस वीडियो को सुनने के बाद कुछ भी नहीं छूटेगा। आप CAG से रिलेटेड कैसे भी टफ मतलब कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आए, सीधे सीधे फैक्ट आए, आप उसको कर पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। और आप इसे प्लीज़ लाइक करें, आप लोग वीडियो देख के लाइक नहीं करते हो, व्हाट्सएप पे आके फिर लाइक कर देते हो। आप वहाँ लाइक करें, कमेंट करें, अच्छा लगता है फिर देख के। जब मेहनत होती, मेहनत करता हूँ तो आप लोग उसको सराह रहे हो तो देखने में अच्छा लगता है, मेहनत करने में अच्छा लगता है। तो आप इसे लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें।